अस्सलाम वालेकुम my dear family, कैसे आप सब? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे और बहुत खुश होंगे। तो आज बनाएँगे हम लोग potli bag जो हमारे पार्टी वेयर ड्रेस पे इजीली चला जाएगा और बहुत अच्छा लगेगा और बहुत सुंदर लगेगा। जैसे कि मैं मार्केट में पूछ करके आई थी क्योंकि वो सात सौ रुपये का था potli bag तो मैंने सोचा मैं खुद ही घर पर बना लेती हूँ। हम तो ये काम में एक्सपर्ट है ही। तो यहाँ पे देखें मैंने दो फैब्रिक ले लिए हैं और कैन कैन ले लिया है ट्वेंटी बाई ट्वेंटी इंचज़ का मैंने लिया था फैब्रिक और कैन कैन मैंने दो इंच कम लिया है, ठीक है। और जो एक्स्ट्रा पार्ट साइड में पड़ा हुआ था वो मैंने एक्स्ट्रा के लिए रखा हुआ था अंदर के पार्ट के लिए, ठीक है जी। तो यहाँ पे देखें दो इंच पे हम लोग, एक डेढ़ इंच पे हम लोग निशान लगा लेंगे और निशान लगाने के बाद कपड़े पे जो हमारा मेन फैब्रिक है ऊपर का उस पर, ठीक है, मैंने अस्तर भी लिया था, ठीक है। तो अगर आप लोगों के कपड़े में अस्तर की ज़रूरत नहीं है तो आप डायरेक्ट कैन कैन यूज़ कर सकते हैं और अस्तर लगाएँगे तो अच्छा लगेगा। और ये देखें डेढ़ इंच पे मैंने इस तरह से तीन आ, मेरे पास ये lace पड़ी हुई थी तो वो ले वही lace मैं लगा रही हूँ, जो मेरे पास है वही मैं लगा रही हूँ। आप लोगों के पास भी जो अवेलेबल है वही लगाइए, ठीक है। और ये मेरा जो मैचिंग का कपड़ा था जो बचा था वो मैं इसमें ऐड कर रही हूँ ताकि मेरा जो है ना पूरा कॉम्बिनेशन मैचिंग मैचिंग सब कुछ हो जाए। तो इस पर भी मुझे है ना अस्तर लगाना पड़ा था तो इस पर भी मैंने अस्तर लगा लिया। और ये देखिए इस तरह से मैंने lace लगा ली है जो स्टिच होने के बाद नज़र नहीं आ रही कि वो एक ऊपर एक लगी हुई है, ठीक है जी। अब यहाँ पे मैं एक ही lace लगाऊंगी क्योंकि जो मोती थी वो काफ़ी ज़्यादा हैवी थी तो मुझे इतना ज़्यादा हैवी नहीं चाहिए था अपने हाथ में। सो यहाँ ये देखिए इस तरह से मैं सिलाई लगा लूँगी फ़ोल्ड करते हुए। यहाँ पे देखिए मैंने जॉर्जेट यूज़ किया है तो मुझे डबल डबल अस्तर की ज़रूरत पड़ी थी। अस्तर लगाया था, फिर कैन कैन लगाया था, फिर दोबारा से अस्तर लगाया था, इस तरह से मैंने करा था। अब यहाँ पे ये देखें अस्तर लगा लेना है आपने, ठीक है। आपका जो भी कपड़ा है ना उसमें आप लोगों को अगर नॉर्मल कपड़ा है ट्रांसपेरेंट नहीं है तो आपको एक ही अस्तर चाहिए होगा, लेकिन अगर ट्रांसपेरेंट है जैसे कि जॉर्जेट है या फिर कुछ भी है नेट वगैरह तो उसको आपको डबल अस्तर चाहिए होगा। ये देखिए सेंटर में हम लोग रखेंगे कैन कैन और उसके ऊपर मुझे दोबारा से है ना अस्तर लगाना पड़ा था क्योंकि मेरा कैन कैन नज़र आ रहा था फिर अंदर की साइड, इसलिए। ये देखिए हम सिलाई लगा लेंगे और अस्तर को हमने जॉइंट कर लिया है क्योंकि जैसे कि हम लोगों ने अस्तर को और कैन कैन को दो इंच, दो या ढाई इंच आप लोगों ने कम ले लेना है, ठीक है। मैं तो बोलूँ तीन इंच आपको, आप लोग कम ले लीजिएगा, ठीक है। बीस इंच हम लोगों ने क्या लेना है, मेन फैब्रिक लेना है और अस्तर और कैन कैन हमने दो या ढाई इंच आप लोग कम ले लीजिएगा, ठीक है। तो ये देखिए ये मेरा डेढ़ आया था लेकिन मैंने इसको दो कर लिया था, अस्तर को थोड़ा सा और हाफ इंच कट कर लिया था ताकि जो अंदर की साइड है ना हमारा, ये देखें इस तरह से फिनिशिंग में आ जाए। हाँ जी, तो ये देख ले इस तरह से हम लोगों ने खोल लेना है इसको, मेन फैब्रिक को और अस्तर को इस तरह से रख के हम लोगों ने सिलाई लगा लेना है, ठीक है जी। मेन फैब्रिक को सिर्फ अलग रखना है और अस्तर को, तीनों अस्तर को साथ में हम लोगों ने सिलाई कर लेनी है। ये देखें इस तरह से मैंने अंदर का जो पार्ट था उसको साथ में सिलाई किया और ऊपर का है जो उसको अलग सिलाई किया है, ठीक है। समझ गए होंगे आप लोग। तो ये हम लोग सीधा कर लेंगे तो उससे क्या होगा, हमारी जो इतनी अच्छी वाली फिनिशिंग आएगी, अंदर से भी ऐसा लगेगा कि है ना बिल्कुल भी स्टिचिंग ही नहीं हुई हुई है, बिल्कुल इनविजिबल स्टिचिंग हमारी हुई है।
तो यहाँ पे अब ये देखें, जो हमारा ऊपर हम हमने एक्स्ट्रा का पार्ट जो छोड़ा था जॉर्जेट का, वहाँ पे हम लोगों ने दो सिलाइयाँ लगा लेनी है, ठीक है? हाफ़ हाफ़ इंच इस पर रख कर या देखें इस तरह से। हाफ़ इंच का मार्जिन रखते हुए हमने दो सिलाई लगा लेनी है, ठीक है? ये यहाँ पे मैं दोबारा से दिखाऊँ आपको। देखो, अंदर की सिलाई दिख रही होगी आपको और ऊपर जो कैन कैन दिख रहा है उसके ऊपर हम लोगों ने इस तरह से सिलाई लगा लेनी है हाफ़ इंच पर। डोरी अगर आप लोगों की थोड़ी जाड़ी है तो आप थोड़ा ज़्यादा मार्जिन ले लीजिएगा, वरना हम लोगों ने दो इंची से ऊपर ही छोड़ा है, लेकिन ठीक है जी तो उस हिसाब से हाफ़ इंच आप रखें तो सही रहेगा। अब ये देखें, इस तरह से हम लोगों ने हमारे बैग को खड़ा कर लेना है और उसके बाद ये देखें, इस तरह से हम लोगों ने साइड से इसको निशान लगाते जाना है, जैसे कि हम लोग राउंड पे आप पेपर पे भी कर सकते हैं, मैंने डायरेक्ट फैब्रिक पे करा था, आप चाहे तो पेपर पे भी कर सकते हैं, ठीक है जी। तो यहाँ पे देखिए, हमने अंदाज से ऐसे सर्कल बना लेना है, उसको हाफ़ हाफ़ इंच छोड़ के हमने उसको फैब्रिक को कट करना है, ठीक है। मार्जिन रखकर हम लोग कट करेंगे, ठीक है। ये ज़्यादा और थोड़ा कम भी हो सकता है, थोड़ा ज़्यादा भी हो सकता है, तो वो हम लोग बाद में देखेंगे। पहले हम लोगों ने सर्कल अंदाज से इस तरह से कट कर लेना है। ये देखिए कैन कैन और दो अस्तर मेरे और जो मेन फैब्रिक है जॉर्जेट वाला वो, ये देखिए मैंने सिलाई कर ली है। और इस तरह से रख के हम लोग डबल करेंगे अपनी potli bag को भी और नीचे वाला जो हमारा बॉटम है उसको भी। तो ये देखें इस तरह से हम लोग है ना मेजर कर लेंगे तो अच्छे से आपका जो राउंड शेप है वो फिनिशिंग बैठ कर आ जाएगा। जैसे अगर कम हो, अगर ज़्यादा हो तो आप कट कर लीजिएगा, ठीक है जी। तो ये देखिए ये मैंने सिलाई कर ली है और इसको और भी ज़्यादा मैं राउंड करूँगी, परफेक्टली स्टिच कर लूँगी, ठीक है जी। तो ये देखिए हमारा potli bag बनकर तैयार हो गया है। तो यहाँ पे हम लोगों ने अब लगानी है डोरी इसके अंदर। यहाँ देखिए ये स्टिच किया हुआ है, उसको हम लोग है ना थोड़ा सा खोल लेंगे स्टिचिंग को और यहाँ पे दूसरी साइड पे हम लोगों ने थोड़ा सा कट लगा लेना है हमारी जो कैंची है उससे, ठीक है जी। एक जो रस्सी है हम लोग यहीं से डालेंगे और यहीं से निकालेंगे और जो दूसरी वाली डोरी है वो अपोजिट साइड से डाल के और अपोजिट साइड से ही हमने निकाल लेनी है, ठीक है जी। डेढ़ मीटर मैंने ये देखे डोरी यूज़ की थी, यहाँ पे मुझे बीस रुपए की मिली थी, तो आप लोग अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं, आप लोगों को जो भी पसंद आए, ठीक है। इसको मैंने दो पार्ट कर लिया था। अब ये देखें हैंडल बना रही हूँ मैं, यहाँ पे मैंने पाँच इंच की इस तरह से जॉर्जेट की फैब्रिक पट्टी बनाकर तैयार कर ली थी और जो बैंगल्स मेरे पास पड़ी हुई थी वही मैंने यूज़ की है। आप चाहे तो आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं या फिर खुद से बना भी सकते हैं बैंगल पे कपड़ा लपेट के। तो मुझे वो थोड़ा कंफर्टेबल नहीं लगा, सो मैंने इस एज it is इसको लगा दी। यहाँ पे देखें सिलाई है ना हमारी डोरी है ना, वहीं पर हमने लगा लेनी है इस तरह से। तो ये देखें दोनों साइड से हमने लगा लिया है, हमारे बैंगल्स भी हैंडल्स भी हमारे तैयार हो गए हैं potli bag के और माशाल्लाह से बहुत खूबसूरत लग रही है। मुझे potli bag का बहुत ज़्यादा शौक़ था और बहुत ज़्यादा कॉस्टली मिलती है, तो मुझे तो एक ही दिन के लिए यूज़ करनी थी, सो मैंने सोचा कि मैं खुद ही बना लेती हूँ और आप लोगों के साथ भी वीडियो शेयर कर देती हूँ। काफ़ी दिनों से वीडियो भी नहीं बनाई थी, सो या। और ये देखें मैंने पूरा जो फैब्रिक है, जो पूरे कपड़े मैंने सिए थे गरारा वगैरह, वो उसकी भी मैं कटिंग बताऊंगी आप लोगों को।
नेक्स्ट वीडियो में जब भी मुझे टाइम मिलेगा मैं अपलोड कर दूँगी। मैंने वीडियो बना करके रखी है गरारे की भी। तो यहाँ पे डबल लेयर मैंने गरारा बनाया है, वो किसी ने मुझे बोला था कि आप बना कर दिखाएँ तो मैंने बनाया हुआ है। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। Thanks for watching. खुश रहिए, आबाद रहिए। अल्लाह हाफिज़।